दोस्तों नमस्कार आपके घर में हो महालक्षमी का प्रवेश मैं हूँ देवेश दोस्तों रोजाना शुबह और शाम हम आपके लिए 6 महत्वपूर्ण खबरों का मजेदार विशलेशन लेकर आते हैं इसलिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा उसी क्रम मे आज हम चल्चा करेंगे भाई साब कि सुप्रीम कोर्ट की भाईया असली परेक्षा चालू हो गई है मुसलिम महलाओं ने दरवाजा खटकटाया इस बार कास्मीर में भाई साब देखिए आप कितना बड़ा परवरतन आ गया है भाईया जी ऐसा तो आज तक कभी नहीं हु हैं तो उनसे नपटने के लिए जैसंकर सहाब ने बहुत अच्छे से त्यारी कर ली है 22 देशों के आर्मी चीफ सेनाय भारत क्यों आ रही है भाई साब यूक्रिन ने भाई साब कौन से देश का द्रोन गिरा दिया है अमेरिका के हो सोड़ गए है उस घटना करम के कारण भ जब हिंदुओं के मुकद में पहुंचते हैं तो सुप्रीम कोर्ट आओ देखता है ना ताओ सीधा हतोड़ा मार के कानून बना देते हैं लेकिन अब पहुंच गई है कौन मुसलिम महला है तो इस बात की संबावना बहुत बहुत अधिक है कि सुप्रीम कोर्ट भी कह सुप्रीम कोर्ट भी डरता है डरता है कि नहीं वो देखने का मौका मिला है अब क्योंकि महलाओं का कहना है कि भाईया जो खांदानी संपत्ती है उसमें जो हमारा हिस्सा है वो भाईयों के बरावर है लेकिन हमको जो है सरिया के मुताबिक सिर्फ एक बटा दो आदा हिस्स मिलना चाहिए जो भारत में अधिकार सभी महलाओं को प्राप्त हैं वही अधिकार मुस्लिम महलाओं को प्राप्त क्यों नहीं है सुप्रीम कोर्ट ने मुस्लिम महलाओं के साथ भेदवाओ क्यों किया ये बात ये सवाल हम लोग नहीं उठा रहे महलाओं उठा रही है सु आ चुका है बाईसाब अब दूस्तों आसमान में जो ध्रूबत आ रहा है ना उसका काम क्या होता था भटके हुए राहियों को रास्टा दिखाना लेकिन यूटूब पर ध्रूबत आ 3,000 लगता था, 5,000 लगता था, आब उन्हीं का करचा 17,000 लग रहा है, क्यों, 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 बहिए जी जिबास सबको समझ में आती है, demand बढ़ गई है supply के सामने इसलिए दाम बढ़ गए भाई साथ, तो भाईया जी मोजी सिरकार क्या कर रही है भाईया जी हवायात्रें बढ़ाओ यात्रीयों को नहीं रोकना है हवायात्रें बढ़ाओ अब तो भाईया जी जमीनी रास्ता बन रहा है बारा महीने चलने वाला रेल बन रही है वहाँ तक तो भाईया जी और याक्त्री जाएंगे अरे भाईया जी आप विश्वास नहीं मानोगे भाईया जी पिछले 30 सालों में सबसे अधिक टोरिस्ट पहुंचे हैं कस्मीर में आप ये टोरिस्ट जो गए हैं जे चाय ना लिवरजगारी की समझ्ट एक बार में आप दोस्तों आप ने बिकरम ब 특क यानिया तो सभी कर में तो बिकरम सभाइ साहब तो बैताय जैसंकर और म向ी क्या हैं थै पुरा वरोसाय जैशंकर साहब कर देंगे समाल लेंगे लॉंडे को बद भाइया जी भगवान श्री राम ने कहा है कि भय बिनुप्रीत नहोत गोसाई भय बिनुप्रीत नहोत गोसाई जो मतलब प्यार से बात करना है लेकिन साथ मैं तेल पिला के डंडा भी रखना आपने पड़ोस में भाई साब नहीं तो नहीं तो भाई जा जे नहीं समझेंगे इन पर भाईया हुमन राइट्स मानवदकारों का फितु चड़ा हुआ है इसलिए मूँ तो खोलेंगे भाई साब बिल्कुल चुनके भेजा है बाइडन बब्बा ने इसलिए नपटने के लिए पहले से ही तयार रहना है अपनको अब दोस्तों आप स्वें देखिए बाई साब एक जमाना था भारती सेना दुनिया में जाके भाईया उनके हत्यार देखा करती थी नहीं भाईया जी अट देख लो आप बाईस देशों की सेना और आरमी चीफ भारत आ रहे हैं तो वो देखो सश्टे में high quality हतियार मिल रहे हैं तो क्यों ना खरीदें अफ्रीगा के इतने देश आ रहे हैं आप में से कुछ लोग कहेंगे कि क्या यार अफ्रीगा के देश जो है विकास सील देश हैं गरीब देश हैं इनकी बातें क्यों करते हो तो हमने कहा कि भैया जी एक ए जी हमें भगवान श्री राम ने यही सिखाया है दुनिया में आप पूर्य घूम लीजिए चिराग लेके इतनी अधिक विवजताओं और विशमताओं से भरा हुआ गटबंदन और किसी नहीं बनाया और वो गटबंदन मनाके उन्होंने लंके सरावन को खराया और वो जो जीता और आज भी इंडो पैसिफिक इस्ट्रैट जी भगवान स्री राम की इस्ट्रैट जी यह अलाइंस की तो भाईया हम वही अलाइंस बना रहे हैं हमने जो गलती पानी पत्के पहले दूसरे और तीसरे युद्ध में करी तराइन के युद्ध में करी जिसमें हमारे सम साथ कही जाती है कि बरगत के नीचे घास नहीं उगती तो केजरी वार भाई सब ऐसे ही बरगत हैं आप देख लीजिए इनके नीचे घास का एक तिनकावी नहीं उग सकता भाई साब अभी देख लो लेटेस्ट सिकार हुए हैं सरावीश सौधिया भाईया जी पूरी फैम प्धाशन क्यों चोटे नहीं हैं इनके नाम भी बड़े हैं और दर्संग भी बड़े हैं नाम नाम था मार लेना इन्होंने भाईया जी Colemane स्वाधिया की गड़ी मार ली है और उसी की जगाए बैट गई है तो भाईया जी अपने सरनेम पर पूरी खाई उतर गई है यह बड़ी बात जी है बाइया जी के अमेर्की जहां जो मैं हत्यार भेजेगा तभी तुम्हारे दमाग का बोल भी जलेगा लेकिन बहाईया चीन ने वहीं ऐसा कवारी द्रोन भीजाए एक फॉर्टी से गिरा दिया यूक्रेन ने मतलब जे जो है रूस की मदल भी ऐसे कर रहे हैं कि रूस भी जो है करम पोड़ कि रोएगा कि यहां पर लेकिन मुद्दे की बात गया है कि अमेरिका तुम जो है अखवारी जंग लड़ते रहो बेटा कुछ नहीं हो सकता तुम आई साथ इनके कंसेप्ट हिले हुए हैं कुछ नहीं कर सकते हैं आप दोस्तों बच्पन में दादा दादी नाना नानी माता पिता सब ने आपको कहाणियां पढ़ाई थी क्यों ताकि आप बड़ापन में और बड़ापन में उसका इस्तेमाल करें पैसा कमाएं लेकिन होता क्या है जब काम करने की बारी आती है तब हम जो जुए उन कहानियों को भूल जाते है तो यह जो समस्चा है उसको हमने कर दिया है समा यह वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद जैश्री राम